हेलो नमस्कार, आज हम लेके आए संविधान का नेक्स्ट पार्ट और आज हम लोग आपको बताएंगे भारत का राष्ट्रपति। देखिए भारत का राष्ट्रपति जो है संघीय कार्यपालिका के अंतर्गत आएगा। किसके आएगा? द यूनियन एम कंज्यूटेटिव, ठीक है। ये प्रथम संघीय जो सरकार बनती है उसके द्वारा जो पहला व्यक्ति माना जाता है, जो नागरिक माना जाता है, वो राष्ट्रपति माना जाता है, ठीक है। और आपसे पूछता है कि राष्ट्रपति किसके अंतर्गत आता है, तो आपको संघीय कार्यपालिका के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसे पहला नागरिक को माना गया, फर्स्ट नागरिक को माना गया है, तो आप बताएंगे क्योंकि जो जनगणना होती है उसमें सबसे पहले जो नाम आता है वो राष्ट्रपति का आता है, इसलिए राष्ट्रपति को भारत का पहला नागरिक माना जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। राष्ट्रपति पद की जो क्वालिफिकेशन है वो अनुच्छेद 58 में दी हुई है। किसमें दी हुई है? 58 में दी हुई है। जो क्वालिफिकेशन है वो किसमें है? 58 में है। कौन कौन सी हैं? भारत का नागरिक हो, न्यूनतम जो आयु होनी चाहिए वो 35 वर्ष होनी चाहिए, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो या किसी लाभ के पद पर ना हो, यानी कि जो सरकारी कोई भी नौकरी ना कर रहा हो वो, ठीक है, तब नहीं कर सकते हमसे। तो किसमें दिया हो? 58 में दिया हो, ठीक है। इसमें 35 वर्ष आयु उनकी होनी चाहिए, लोकसभा कोई भी नहीं होना चाहिए, कोई पद नहीं करना, धारण नहीं करना चाहिए, ठीक है, और कोई लाभ लिया हुआ। और जब ये निर्वाचित करा जाएगा तो कम से कम 50 मतदाताओं का प्रस्ताव होना चाहिए और 50 मतदाताओं अनु अनुनीत होना चाहिए, मतलब 50 लोग इसके पक्ष में हो जब इसके पद को खड़ा करा जाए। मतलब किसी का नाम है, हमने नाम चिन्हित कर दिया लेकिन उसके पक्ष में 50 लोग नहीं है कि हाँ ये व्यक्ति राष्ट्रपति बनने योग्य है, 50 लोग ये बात कहें, ठीक है, तब वो उसको क्या कर सकते हैं, निर्वाचित में उतार सकते हैं, मतलब पद के द्वारा उतार सकते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में ऐसी ऐसा हुआ, सिर्फ जो दस, दस लोग जो थे वो राष्ट्रपति के पक्ष में, ठीक है। इसकी अगर जमानत राशि पूछेगा कि राष्ट्रपति पद लड़ने के लिए कितनी जमानत राशियों की जरूरत होती है, कितनी जमानत राशि जमा होती है, तो आपको पंद्रह हज़ार होती है। कितनी होती है? पंद्रह हज़ार, ठीक है। और अगर वो व्यक्ति कुल मतों का एक बटे छः, मान लो साठ वोट हैं, और अगर दस वोट भी नहीं प्राप्त कर पाया तो उसकी पंद्रह हज़ार की जमानत राशि क्या हो जाती है? जब्त हो जाती है। क्या हो जाती है? जब्त हो जाती है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बात करते हैं, भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार का होता है? तो अप्रत्यक्ष मतदान से होता है, अनुपातिक प्रतिनिधियों से एकल संक्रमण पद्धति द्वारा होता है। एकल संक्रमण पद्धति का मतलब होता है, जैसे मान लो वोटिंग जो है, देखिए फिफ्टी परसेंट से एक ज़्यादा होना चाहिए। मान लो सौ वोट है, मान लेते हैं सौ वोट है, दो प्रतिनिधि हैं आपके, है ना, मतलब तीन प्रतिनिधि हैं। अब तीनों किसी को मिल गए पच्चीस, किसी को मिल गए चालीस, एक को मिल गए चालीस अस्सी, एक को मिले बीस, तो उसमें कोई भी हार जीत नहीं मानी जाती है, ठीक है। कम से कम पचास वोट से एक वोट, अगर मान लो किसी को उनचास मिले और किसी को इक्यावन मिल गए तो इक्यावन वाला जीत जाएगा, ये इसकी पद्धति रहती है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन करता है? तो राज्यसभा, लोकसभा, राज्यों के केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचन सदस्य करते हैं। कौन करते हैं बताइए? तो आपको राज्यसभा करता है, लोकसभा के सदस्य करते हैं, राज्यों से व केंद्र शासित की विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं, ठीक है, उनमें सब वोटिंग करते हैं ये। भारत के राष्ट्रपति उम्मीदवार के प्रस्ताव और अनुसमर्थन कम से कम कितने सदस्यों द्वारा किया जाना चाहिए? मैं आपको बता चुका हूँ, कम से कम कितने होने चाहिए? पचास होने चाहिए।
भारत में राष्ट्रपति का चुनाव एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम द्वारा किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना, एक प्रणाली, ये पचास से ज़्यादा वोट मिलने चाहिए। राष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी राज्य का मुख्यमंत्री किस स्थिति में मतदान करने के लिए पात्र नहीं होगा? कोई मुख्यमंत्री है वो किसमें पात्र नहीं होगा, किस कंडीशन में? तो आप कहोगे यदि वह राज्य विधानमंडल के उच्च सदन का सदस्य हो, अगर उसका क्या है, जैसा सीएम तो बन गया लेकिन वो क्या है, राज्यसभा या राज्य विधानमंडल का क्या हो, सदस्य हो। कौन राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल का तो भाग है परंतु वह उसके महाभियोग में भाग नहीं लेता। तो राज्यों की विधानसभाएँ जो हैं वो हैं तो वोटिंग तो कर सकती हैं, लेकिन उसके कभी भी जब महाभियोग उस पर चलेगा, जिसका उल्लेख जो महाभियोग की जो प्रक्रिया है वो छप्पन में है और राष्ट्रपति पर इकसठ के द्वारा चलाया जाता है और मुख्य न्यायाधीश पर एक सौ चौबीस के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है। तो उसमें ये भाग नहीं ले सकते हैं ना, कम से कम दो तिहाई सदस्य चाहिए चाहिए महाभियोग चलाने के लिए, और जिस पर चलाया जाएगा उसे चौदह दिन पहले सूचित कर देना चाहिए, ठीक है। ये कंडीशन रहती है महाभियोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, महाभियोग से क्वेश्चन पूछा जाता है। संसद अथवा विधानसभा का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचन हो सकता है, परंतु उस पर क्या शर्तें हैं? निर्वाचित होने के उपरांत उसे अपनी सदस्यता छोड़नी पड़ती है, ठीक है। राष्ट्रपति मान लो वो राष्ट्र लोकसभा या विधानसभा का क्या है सदस्य है, लेकिन जब वो राष्ट्रपति चुन जाएगा तो उसको अपनी सदस्यता क्या देनी पड़ेगी, इस्तीफा देना पड़ता है, ठीक है, ध्यान रखना। संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल कर लेगा, जो वो राष्ट्रपति में अभिभाषण देगा संसद में, उसको कौन करेगा तैयार? केंद्रीय मंत्रिमंडल। राष्ट्रपति की मृत्यु त्यागपत्र अथवा हट जाने पर पद की रिक्तियों को छः माह की समय सीमा के भीतर भरना होगा, ठीक है, और तब तक उसका सारी कार्रवाई कौन करेगा? उपराष्ट्रपति करता है। कौन करेगा? उपराष्ट्रपति, ठीक है। कौन करेगा? अगर मान लो नहीं है तो उसका फिर देख रेख कौन करेगा? तो आपको उपराष्ट्रपति करता है। कौन करेगा? उपराष्ट्रपति, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बात करते हैं। भारत के राष्ट्रपति उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो हम आपको बता चुके हैं महाभियोग द्वारा। किसके द्वारा? महाभियोग द्वारा। प्रक्रिया पूछेगा महाभियोग की कहाँ है, तो आपको छप्पन में है। प्रक्रिया अगर पूछेगा तो किसमें है? छप्पन में है। और राष्ट्रपति में किसके द्वारा चलाया जाता है? तो आप कहोगे इकसठ के द्वारा चलाया जाता है। और मुख्य न्यायाधीश में किसके द्वारा चलाया जाएगा, कौन सा अनुच्छेद के द्वारा? तो एक सौ चौबीस द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की अधिकार किसके पास है? तो संसद के पास है। महाभियोग द्वारा संसद इसको हटा सकता है, लेकिन संसद के सदस्यों की संख्या दो तिहाई होना अनिवार्य है। अगर नहीं है तो उस पर महाभियोग नहीं चलेगा। किसी पर महाभियोग चलाने से पहले उसे चौदह दिन पहले सूचित करना होगा कि आप पर महाभियोग चलाया जाएगा। संघ और कार्यपालक शक्तियों के अनुच्छेद किसके द्वारा राष्ट्रपति को नियुक्त किया गया? तो अनुच्छेद तिरपन के तहत रखा गया है। किसको रखा गया? तिरपन के तहत रखा गया। ठीक है, ध्यान रखना, किसके तहत? तिरपन। अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद द्वारा किस सदन द्वारा चलाया जा सकता है? संसद के किसी भी सदन द्वारा चलाया सकता है, ठीक है, बताया था अभी हमने।
भारतीय संघ का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए पुनर्निर्वाचित की पात्रता निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद 57 करता है। कौन करेगा? 57। राष्ट्रपति पर दोबारा से, मतलब दोबारा से वो खड़ा हो सकता है, लेकिन हमारे भारत में ऐसा नहीं होता है, एक ही बार होते हैं, लेकिन अमेरिका में दो बार होते हैं कम से कम, ठीक है। राष्ट्रपति को कोई भी विषय पुनर्याचिका के लिए मंत्रिपरिषद को वापस भेजने का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया है? तो चवालीसवें संविधान संशोधन है, ये यही सबसे बड़ा संशोधन कहलाता है। भारतीय संसद के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी विधेयक पर अपनी स्वीकृति रोक सकता है? ठीक है, तो किसके द्वारा रोक सकता है? तो अनुच्छेद बताएंगे आप, अनुच्छेद 111 के तहत। किसके द्वारा? किसी भी स्वीकृति देने से क्या कर देगा? मना कर सकता है, अनुच्छेद 111 द्वारा। किसी अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कार्यों को निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है? तो अनुच्छेद 160 में, 160 में, ठीक है। राष्ट्रपति के संबंध कुछ महत्वपूर्ण जो अनुच्छेद हैं वो कौन कौन से हैं? अनुच्छेद 52 में भारत का राष्ट्रपति है, मतलब पद दिया हुआ राष्ट्रपति का। बावन में, तिरपन में संघ की कार्यपालिका की शक्ति दे रखी है। चौवन में राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल है, जिस राष्ट्रपति द्वारा चुना गया मंडल होगा। पचपन में राष्ट्रपति से निर्वाचित रीति है। छप्पन में राष्ट्रपति की पदविधि है। छप्पन में कौन है? मतलब पदविधि है, मतलब किस तरह से वो नियुक्त होता है। सत्तावन में पुनर्याचिका के लिए पात्रता है। अट्ठावन में राष्ट्रपति निर्वाचन होने की आद्यता, मतलब कौन कौन सी, मतलब राष्ट्रपति बनने के लिए क्या क्या योग्यताएं चाहिए, अभी बताया भी था हमने, ठीक है। पैंतीस वर्ष होना चाहिए, किसी लोकसभा सदस्य का निर्वाचन योग्यता रखता हो, ठीक है, इस तरह से भारत का नागरिक हो। और 59 राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें, जो राष्ट्रपति के लिए शर्तें हैं वो कौन सी हैं? 59 में रखी गई हैं। किसमें रखी गई हैं? 59 में, ठीक है। जो भी शर्तें हैं क्या रख सकते हैं उसमें, तो 59 में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। किस पे? 59 में। ये जैसे 59 में आपका 59 थ्री में भत्ते फत्ते भी हैं ना, डेढ़ लाख रुपए समथिंग, ये सब इसी के अंदर आते हैं राष्ट्रपति के अंदर। भत्ते से लेकर पूछेगा तो आपका क्या 59 अनुच्छेद है, ठीक है। महाभियोग में इकसठ है, देखो राष्ट्रपति महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का इकसठ है। साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ है, है ना, राष्ट्रपति द्वारा शपथ है कि शपथ की क्या क्रिया है, तो उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश इसको शपथ दिलाते हैं, ठीक है। उच्चतम न्यायालय कौन होंगे? जो मुख्य न्यायाधीश है वो क्या करते हैं? शपथ दिलाते हैं, किसको? राष्ट्रपति को, ठीक है। तो शपथ का जो प्रारूप है वो अनुच्छेद साठ में है, अनुसूची थ्री में है, ठीक है। आगे बात करते हैं, बासठ की बात कर लेते हैं। राष्ट्रपति पद रिक्त हेतु स्थितियों में भरने के निर्वाचन का समय अस्माकं रिक्ति होने के निर्वाचन की व्यक्ति का पद है जो छः महीने में भरना अनिवार्य होता है। अनुच्छेद बहत्तर में इसमें क्षमा तथा मामलों में देशदंड और निलंबन परिवार लघुन और राष्ट्रपति की शक्ति है। संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है तिहत्तर में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें राष्ट्रपति के कभी-कभी कार्य पूछ लेता है कि उसकी शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं, तो इसकी शक्तियाँ जो हैं वो कार्यपालिका शक्ति कहलाती है, जो अनुच्छेद तिरपन में दे रखी है, ठीक है।
चौहत्तर में राष्ट्रपति अपने मंत्रिमंडल को या परिषद को अपने आप चुन सकता है, है ना। राष्ट्रपति संसद के राष्ट्रपति लोकसभा तीनों सदनों को बुला सकता है, ठीक है। अनुच्छेद 79 में दिया है, यानी कि संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है और उसको समाप्ति कर सकता है। संयुक्त अधिवेशन में उसे कम से कम छः महीने का समय चाहिए चाहिए होता है। एक अधिवेशन अगर हो गया संयुक्त बैठक तो दूसरी भी उसे करने में कितना टाइम चाहिए, छः महीने का, ठीक है। और ये जो संसद के दोनों सदनों होती है संयुक्त बैठक में, ये क्या करता है, संबोधित करता है, जिसमें सरकार उसकी जो नीतियां हैं उसको मानती है। ये अनुच्छेद 87 में दिया हुआ है, ठीक है। हाँ, क्लियर हो गया। अच्छा, संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है, वो अनुच्छेद 108 के तहत बुला सकता है, ठीक है, यानी अथॉरिटी 108 देता है जो संयुक्त बुला सकता है, ठीक है। 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, ये आपको पता ही है, साहित्य, विज्ञान, कला, सामाजिक, है ना, इन सभी से होते हैं, ठीक है। तो ये अनुच्छेद 80 में दिए हुए हैं, ठीक है। धन विधेयक को, संविधान संशोधन को विधेयक को छोड़, छोड़कर अन्य विधेयकों के राष्ट्रपति में पुनर्याचिका लौटा सकता है। अनुच्छेद इक्यावन के द्वारा कोई अगर विधेयक है जो उसके पास पहुंच गया, अगर उसको कोई दिक्कत लग रही है तो उसको क्या कर सकता है, वापस कर सकता है, और अथॉरिटी अनुच्छेद 111 देता है, ठीक है। राष्ट्रपति की जो आपके धन विधेयक है अनुच्छेद 110 के तहत देखता है, ठीक है। और किसी भी नए राज्य का निर्माण, वर्तमान में राज्य का क्षेत्र, सीमा या नाम में परिवर्तन करने का विधेयक जो है वह अनुच्छेद 3 में है, ठीक है। ऐसा विधेयक जो भारत की संचित निधि से व्यय करने से संबंधित है किंतु धन विधेयक नहीं है, तो ये 117 में है, ठीक है, ध्यान रखना किसमें, 117 में। और एक सौ अनुच्छेद 123 में है ना, उसमें राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, क्या करता है, अध्यादेश, संसद के दोनों सत्रों में ना हो तो, ठीक है। अध्यादेश में पुनः समेत हो वो छः महीने, छः सप्ताह की समाप्ति पर, छः, छः सप्ताह में वो समाप्ति के लिए कह सकता है अध्यादेश में, ठीक है। राष्ट्रपति जो है वो कुछ आपकी शक्तियाँ भी होती हैं, जैसे आपातकाल बुला सकता है, ये सब है ना। यहाँ पर तो विधेयक की बात करेगा, अलग से आपको हम ये वीडियो बनाएंगे तो उसमें पढ़ाएंगे कौन कौन से वो कह सकता है, ठीक है। अब आपातकाल में अगर हम बात कर लें तो राष्ट्रपति की जो आपातकालीन होती हैं, तो ये रा, जो राष्ट्रीय आपात लगती है, नेशनल इमरजेंसी अगर लगाएगा तो अनुच्छेद थर्टी तीन सौ बावन के तहत लगाएगा, ठीक है, कितना, थर्टीन फिफ्टी टू के अनुसार, ठीक है। ये कब लग सकती है, तो युद्ध हो, बाह्य आक्रमण हो जाए या सशस्त्र विरोध हो जाए, संविधान संशोधन चवालीस संशोधन को द्वारा बताया गया है, किसी भी भाग की सुरक्षा में संकट में आ जाए, राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है, ठीक। कौन, मंत्रिमंडल लिखित सहमति अवश्य होनी चाहिए। एक माह के भीतर संसद द्वारा इस अनुमोदन के लिए अनुमोदित पश्चात आपात छः माह तक लागू हो सकता है। छः माह के लागू करने के बाद पुनः अनुमोदन आवश्यक है, ठीक है। अगर भारी आक्रमण है तो आप छः महीने इमरजेंसी लगा सकते हैं, लेकिन उसके बाद फिर से अनुमोदन होता है। इसको मतलब किसी भी इमरजेंसी लगाने के लिए उसमें अनुमोदन होगा, उसमें आपका लोकसभा राज्यसभा दोनों क्या होंगे, आपके मिले हुए होंगे, ठीक है, तभी कर सकते हैं आप।
ठीक है। और अभी तक अनुच्छेद 52 के तक अब तक तीन बार आपात लग चुका है, ठीक है। पहला लगा था उन्नीस सौ बासठ, ध्यान रखना, बहुत ध्यान रहेगा कितनी बार राष्ट्रीय आपात लग चुका था, उन्नीस सौ बासठ में लगा था जब चीन के साथ आक्रमण हुआ था, ठीक है। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में लगा था, ठीक है, पाकिस्तान से जब आक्रमण हुआ था, और फिर लगा था उन्नीस सौ पिचहत्तर में। कब लगा था? उन्नीस सौ पिचहत्तर में। आपको ध्यान रखना है आंतरिक शक्ति जो कांग्रेस द्वारा हुआ था, है ना, ये ध्यान रखना है आपको। राष्ट्रपति शासन की अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति शासन कब लगता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के, तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात है और तीन सौ छप्पन में राष्ट्रीय शासन है, है ना, राष्ट्रपति शासन, ठीक है। ये कब लग जाता है? तो शासन विधि को बंदों के अनुसार नहीं चला सकता है, तो ऐसे में जैसे राज्य सरकार है कोई, उसका सीएम है उसे नहीं चला पा रहा है, तो उसमें राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, ठीक है। और ऐसी घोषणा स्वीकृत संसद के दो माह के भीतर लेना आवश्यक होता है, मतलब, ठीक है, दो माह के अंदर इसे पास करना जरूरी होता है इस बिल को, ठीक है। वित्तीय आपात की बात करें तो अनुच्छेद 360 के तहत लगता है। अगर कोई वित्तीय संकट भारत पे आ जाता है या देश में आ जाता है तो उसके द्वारा वो राष्ट्रपति क्या कर सकता है, वित्तीय आपदा लगा सकता है। तो ये तीन आपदाएं रहती हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पहली कौन सी है? राष्ट्रपति आपदा जो तीन सौ बावन के तहत लगती है, फिर राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के तहत लगता है, वित्तीय आपदा तीन सौ साठ के तहत लगती है, ठीक है। तो आज के लिए हम अपना वीडियो इतना ही रखेंगे। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही रखेंगे। हमारे आयुष्मान चैनल को सब्सक्राइब करवाएं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भेजें, ठीक है, जिससे हम आपको ज़्यादा से अच्छा से अच्छे आपको वीडियो प्रोवाइड करा सकें। और हमें मोटिवेट करने के लिए आप लगातार कमेंट और लाइक ज़रूर करते रहा करें, ठीक है। आज के लिए।